हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू एचसेसी एड़ा एचसेसी एड़ा यूट्यूब चैनल पर आप सबी साथियों का मैं प्रदीप सहरा उत एक बार फिर से हार देख स्वागत करता हूँ तो प्यारे बचों जैसा कि आप जानते हैं हमने एचसेसी के लिए प्यारे बचों और उन क्लासिज में हमने कहीं सारे टोपिक्स जो आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी प्लेलिस्ट में आप जाकर देखोगे वहाँ पर NCRT, CET, HSSC, स्पैसल मैट्स की क्लासिज और कम से कम भी हमारी आज ये जो कलास है, कलास नमर है 18 यानकि इससे पहले हमारी 17 कलासिज हो चुकी है तो आप सोच सकते हो प्यारे बचों, हमने अभी तक 17 कलासिज किया है और सारी की सारी marathon classes है, कोई 2 गंटे की, कोई 5 गंटे की, कोई 4 गंटे की भी है, कोई 1.5 गंटे की भी है, इस तरह से सारी classes हमने की है, आज भी हम class जो करेंगे पैरेबचो, अपनी ये class, relation and function का एक topic है पैरेबचो, इससे पहले हमने set और subset का एक topic किया था, उसके बाद फिर हमन एक आयोटा का topic बीच में कर लिया था, वैसे हमारा relation and function का number आता है उसके बाद, तो relation and function का एक ऐसा topic है पैरेबचो, ये topic बहुत ज्यादा important है, खासकर हरियाना पुलिस की तैरिक करने वाले बचो के लिए, इसके लाब HSC के कई और exam, जैसे की color का exam हो गया है, वहाँ पर यहा HSC का नाम आ जाए, चाहे वो CET की बात करे या फिर सीधा HSC से जुड़ा हुआ कोई advertisement, तो इस topic से सवाल बनना लाजमी है पैरेबचो, बहुत ज्यादा important है, थोड़ा सा complex topic है, थोड़ा सा tough topic है, लेकिन इतने easy way से तुम लोगों को समझाऊंगा, अगर आराम से बैठ कर में आ जाएगा, कुछ नहीं बचेगा, अगर topic को द्यान से नहीं समझोगे, वीडियो को skip करके देखने की कोशिज करोगे, तो फिर examiner तुम लोगों को skip करतेगा, ठीक है पैरेबचो, तो मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ पर relation and function की, यह हमारी आज class number one होगी topic की, पैरेबचो यह एक थोड़ा साना complex topic होता है, जिसको controversial topic हम बोल सकते हैं, जिसके अंदर बहुत सारे, मतलब, तुम लोग अगर एक बार में सारा पढ़ने बैठ जाओगे, तो confused हो सकते हो, इसलिए मैंने इसको अलग-अलग party में divide करने की कोशिस की है, ताकि तुम लोगों के लिए चीज cartesian product, c-a-r cartesian product, okay पहरे बचो, product का मतलब होता है, multiplication, यहाँ पर cartesian product बोला जाता है, इसको इसका एक part होता है, यह relation का ही, और उसमें हमें क्या करना है, पहरे बचो, sets के multiply करना है, आपस में, इसके बारे में सारा basic बताऊँगा, इसके बाद जो next अपनी वीडियो होगी, पहरे कोई set देगा, और उनके बारे में बोचेगा, कि इसकी जो range क्या होगी, cartesian product करने के बाद उनकी range भी निकलती है, पहरे बचो, उनकी domain भी निकलती है, और एक निकलता हमका co-domain, फिर इनके बारे में पढ़ेंगे, class number 3 जो होगी, पहरे बचो, उसमें हम relation के कुछ types पढ़ें हुआ, चोथे number पर हम जो पढ़ेंगे, पहरे बचो, उसमें पढ़ेंगे हम types of function, functions के type, functions क्या होते है, function से जुड़े हुए, कैसे कैसे सवाल, HCC paper में पूछता है, और उसके बाद हमारा होगा 5 number पर operations, operations of relation and function, और उसके साथ अपना पढ़ेंगे, पहरे बचो, हम कुछ important questions, जो merge question होगे, दोनों से जुड़े हुए, और लगबग यहां पर अपना topic जो हो, complete हो जाएगा, अब इनके अंदर क्या क्या होगा, प्यारे बचो, जैसे कि Cartesian product पहली class है आज की, इसके अंदर मैं प्यारे बचो, पहले क्या करूँगा, जैसा कि मैं हमेशा हर महरतन, special महरतन के अंदर क्या करता हूँ, पहले तुम लोगों को थोड़ा सा basic समझाता हूँ, किसी भी topic के बारे में, बिलकुल पहले पूरा basic उसका समझते हैं, सारे concept उसके समझते हैं, कोई एक single concept नहीं छोड़ते हैं, ताकि किसी भी concept से सवाल नहीं बन जाए, और MCQ की बात होती है, यह यहाँ पर आपके जो paper होते हैं, वो multiple choice questions वहाँ पर आते हैं, competition exam की मैं बात कर रहा हूँ, तो प्यारे पचो, वहाँ पर होता क्या है अपना, यह जितने भी questions होते हैं, यहाँ पर multiple choice questions होते हैं, वो basic में से बनते हैं, और अगर हमें basic, अमारी जो new कमज़ोर होगी, तो प्यार previous year के questions तुमको दिखाता हूँ, कि HSSC ने previous year paper में यह question हमसे पूछे हुए हैं, तो अब तुम लोग देख सकते हो यहाँ से, कि प्यारे पचो, यह questions देखने के बाद, क्या मतलब यह इतना सारा पढ़ने के बाद, यह previous year के question तुमारे लिए कहाँ पर stand करते हैं, सभी कैसा भी प्यारे बचो, इसके अंदर होता है आई बटन, हर एक वीडियो के अंदर, जब आप वहाँ पर quality विगारा change करते हैं, वहाँ पर आता है आई बटन, उसको दबा कर उसके अंदर कुछ वीडियो का information दी होया है, वो information ज़रूर ले प्यारे बचो, दूसरी बात प्यारे बच कोसिस करते हैं पहले टोपिक के बारे में बात करते हैं और आगे बढ़ने से पहले एक चोटी सी information और दे देता हूं तुम लोगों को information क्या रहेगी प्यारे बचो HSC previous year papers अभी तक HSC ने तो previous year के paper लिये हैं आज तक 1500 plus papers में से मैंने match के questions तुम लोगों के लिए निकाले हैं 1500 plus questions है प्यारे बचो उनकी PDF है ठीक है 1500 plus questions with solution और एक PDF है प्यारे बचो same to same 1500 plus questions की with answer की इसमें सिर्फ answer की मिलेगी आपको solution नहीं मिलेगा और इसमें दोनों चीज़े मिलेगी इसकी cost होगी आपकी 30 रुपे और इसकी cost होगी प्यारे बचो आपकी 20 रुपे आप इनको purchase कर सकते हो आप गुरुजी purchase कैसे करनी है तो purchase करने का तरीका भी बता रहा हूँ प्यारे बचो दो नमबर बता रहा हूँ पहला नमबर है बाण में 533 500 इस नमबर पर आपको payment करनी है जिस भी जरीए से आप कर सकते हो उसी जरीए से आपको payment करनी है ठीक है और अपना जो screenshot होगा वो 89, 88, 10, 14, 12 इस नमबर पर आपको अपना screenshot बेज़ना प्यारे बचो वो payment है इसके ओपर मैं special video बना चुका हूँ डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का link है वहाँ से उसके बारे में जानकर ही ले सकते हो अभी तक 32 topic से question पूछे हुए है वो 32 topic कौन-कौन से हो सकते हैं वो सारे इसमें topic wise मैंने arrange किये हुए है 12 गंटे की marathon class है वो class आप लोग चाहो तो देख सकते हो अगर आप सर्च करोगे YouTube पर सिद्धी मिल जाएगी तो प्यारे बचों बहुत सारे बचों ने ये PDF खरीद दिया है और उन्होंने content को देखा है वीडियो के अंदर तो इनसे होता कुछ नहीं है प्यारे बचों previous year के questions देखने से हमें सिरफ ये पता चल जाएगा 32 से भी ज्यादा topic बनते हैं अगर देखा जाए तो एक topic मैंने लास्ट में बनाया मिस सहलेनियस का उसके अंदर मैंने कहीं अलग-अलग topic के question डाल दिये ताकि तुम लोग ज्यादा confusion हो क्योंकि अगर मैं हर एक question को अलग-अलग डालता तो 40 से व्यूप पर निकल जाते हैं तो लग-बग 32 टोपिक से question पूछे हैं प्यारे बचो पीडिया परचेज करीने का तरिक का मैंने बता दिया है अगर कोई वीडियो देखना चाहता है कि भी कैसे परचेज करने ये पूरी इंफोर्मेशन लेना चाहता है तो वो प्यारे बचो अपना description में जाकर या फिर i button से उसको link में जाएगा इसके अंदर प्यारे बचो इस number पर जो उपर वाला number है इस number पर आपको सिरफ और सिरफ पेमेंट करनी है प्यारे बचो आपको ने कोई message ने कोई screenshot ने कोई call इस number प अपना screenshot बेजोगे तो आपको PDF नहीं मिलेगी यह हिदायत प्यारे बचो ध्यान रखना और कोई information आप लोगों को मुझे नहीं लगता कि PDF के बारे में चाहिए कोई किसी की information के लिए कोई call ना करे please हाथ जोड़ कर request करता हूं प्यारे बचो बहुत सारी call हो जाती है इस तरह प्यारे बचो अब अपने topic की तरह बढ़ते हैं topic का नाम है मारा Cartesian product आज हमारा relation and function का topic चल रहा है प्यारे बचो और relation and function के अंदर हम जो करने वाले हैं आज Cartesian product के सवाल और फिर HSSC दुआरा पूछे गए previous year के questions दोनों को मिला जुलागर करेंगे प्यारे बचो तो अपना ज़रूर कम से कम भी मैं कहूंगा प्यारे बचो एक और बात हां इससे पहले मैं एक वीडियो डाली थी sets और subset के उपर तो प्यारे बचो मैं आप लोगों से request करूँगा जिस बचे ने set और subset की वीडियो नहीं देखी है वो वीडियो ज़रूर देख ले क्योंकि ये वीडि होंगे integration का topic होगा वो सारे के सारे इस topic के उपर relation and function के उपर depend करेंगे तो ये सारी चीज़े आप लोग के लिए बहुत ज्यादा important है अब Cartesian product के बारे में बढ़ते हैं Cartesian product of sets Cartesian Cartesian product of sets प्यारे बचों मैं सीधी सीधी बात लो एक तुम लोगों को clear बात बता रहा हूं जिस बचे ने भी sets and subset वाली वीडियो नहीं देखी है वो इस वीडियो में बहुत ज्यादा continue to evolve इसके बाद यह पहली पार्ट के आगारे लिए फत्रों प्यांप लीडियो के का सकता हो ऊके जब़ए हैं सब्कुर्ण आज में एक नए तरीके की ट्रिक्स के साथ पूरा टोपिक मैंने करवा रखा है, इतनी मेहनत प्यारे बचो आप लोगों के लिए की गई है, और इतना जोर क्यों दे रहा हूं, मुझे कुछ नहीं मिलना है प्यारे बचो तुम लोगों का टोपिक कलियर होगा, तुम लोगो एक सेट ए, इसके अंदर कुछ आइलिमेंट्स अविलेबल होगे, मैं फिर से कह रहा हूं, जिसने सेट सबसेट वाली वीडियो नहीं देखी है, प्यरे बचो उसके लिए ये टोपिक जो है, बड़ा मुश्किल होने वाला है, और जिस बचो ने वह वीडियो देखी है, ज सेट के अंदर कुछ और ऐलिमेंट्स देदिया है, उसने दे दिया चार, पशार, पांच और शाइं, दोनों ही सेट के अंदर तीन-देलिमेंट्स कर लेंट्स, तो यहां पर एक अलिमेंट्स कम कर लेते हैं, जयात हो जाएंगे, तो थोड़ा ग्याट बचल हो जाएगा, तो यहाँ पर इस तरह से दे दिये उसने, इस तरह से हमें कुछ elements दिये हैं, दो set दिये हुए हैं, उसने हम से सीधा सीधा question क्या किया, कि A x B, इस तरह से paper में लिखा हुआ आएगा, बताओ किसके equal होगा, A x B बताना है, इसके अंदर कई तरह के question मनेंगे, A x B, फिर वो product का मतलब क्या होता है, प्रोडक्ट का मतलब होता है, गुणनफल, किसी भी चीज का हम गुणनफल निकालते हैं, आपस में गुणा करते हैं, और यहाँ पर A x B लिखा हुआ है, यानि कि A x B इसको कुछ भी बोले हैं, कोई फरक नहीं पड़ता हमारे पर, A x B बोल सकते हैं A x B बोल सकते हैं, A x B बोल सकते हैं, A product बोल सकते हैं, कई बार इस तरह से लिखा हो अभी दे देगा, A dot B, मतलब उसका यही होगा, प्यारे बचों, A dot B लिखा होगा, तो अभी यही सेम मीनिंग होगा, तो ध्यान रख ले ना इन चीजों को, कई बार examiner क्या करता है, तुम प्रटाई करने के लिए वो क्या करेगा, जो चीज तुमको आती है वो गल्त करवाने की कोशिश करेगा, और उसमें तुम लोगों को जाल में फसाने की कोशिश करेगा, इसलिए मैं कहा रहा हूं, प्यारे बचों, तुम लोगों के लिए basic चीज है, बहुत ज्यादा important है, ह हमें यहाँ पर एक set बनेगा हमारा, set के अंदर कुछ element आएंगे, element किस तरह से आएंगे, a cross b, किस तरह से, इसकी definition क्या है, उन चीजों का तुमारे लिए कोई काम नहीं है, सिद्धा सवालों के उपर आते है, तो यहाँ पर पेरे बचों, उसने क्या कहा है, a cross b हमें निकाल होंगे न, अगर तीसरा set होगा तो पर तीन element वाला एक-एक बनेगा यहाँ पर, एक element तीन element से बनेगा, तो यहाँ पर देंगे चार, हमारे पास दो ही set है, अब आज आता है प्यारे बचों, इसका दूसरा element, यह पूरा एक element बनेगा, इसका एक रोज भीगा, मैंने सारी च अब इसका दूसरा element, क्योंकि यह 3 पूरे होगे, इसके साथ यह 3 नो आगे, अब दूसरे के साथ 3 नो गो लेंगे इसी तरह से, 2,4, 2,5, 2,7, इस तरह से इनको लेंगे, और यह अपना क्या हो जाएगा प्यरे बचों, एक क्रोस भी, यहाँ पर A multiply भी, A product भी, इस तरह से यह एक set बन जाएगा, हमारा यह पूरा set बन गया, एक नया set बनके हमारे पास आ गया पर इस सेट के अंदर 1 element यह है, 1 element यह है एक element यह सारे एक-एक element है यह दो elements से मिलकर एक-एक element बनेगा अगर तीन सेट दी होते तो तीन-तीन elements से मिलकर एक-एक सेट बनता इस तरह से हमारा यह क्या होता प्यारे बत्चों एक रोस भी यह Cartesian product के अंदर सबसे main बात होती है यह वाली अब आगे और भी कुछ बाते होती है इसके अंदर इसके अंदर एक बात हमारी बनती है कि number of elements अगर हमें निकालने पड़ जाए प्यरे बचो number of elements SSSC ने यहां से question पूछ रखा है उसने पूछ रखा है कि एक set है वहाँ पर Cartesian product करो उसका और यह बताओ सिधा-सिधा कि number of elements इसके अंदर कितने बनेंगे तो हमें वहाँ पर number of elements बताने थे कितने बनेंगे तो प्यरे बचो number of elements को निकालने का तरीका क्या होगा देखो यहां पर set A के अंदर कितने element है set A के अंदर कितने element है प्यरे बचो 1 और 2 2 element है set B के अंदर कितने element है 3 element है दोनों को आपस में multiply करो कितना आगया 6 अपने पास A x B हमने निकाल रखा है अब elements गिनते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6 कितने हैं पैरे बचो मतलब क्या है पैरे बचो जितने element इस set के अंदर है और जितने element इस set के अंदर है उन दोनों का product क्या होगा A x B के elements जितने element इसके अंदर बनने हैं उतने ही वहाँ पर आ जाएंगे ठीक है पैरे बचो अब यहाँ पर कई और questions बन जाते हैं कई बार वो पूछ लेगा B x A क्या होगा ठीक है पैरे बचो B x A, वहाँ पर पहले B दे देगा फिर बाद में A देगा ठीक है उसमें क्या करना होगा हमें पहले हमने यहाँ पर जब A x B था तो पहले A के element लिए थे फिर B के लिए थे तो अब क्या करेंगे पैरे बचो पहले B के element उठाएंगे तो B का पहला element क्या है पैरे बचो 4 और A का पहला क्या है 1 अब B का पहला 4 और A का दूसरा 2 A के complete होगे पैरे बचो अब ये दूसरा जोड़ा उठाएंगे 5 और ये 1 फिर 5 और 2 फिर उठाएंगे पैरे बचो 6 और 1 फिर उठाएंगे 6 और 2 इस तरह से भी आ सकता है पैरे बचो यहनकि चाहे वो A क्रोस B की बात करें तो हमारा क्यों होगा पैरे बचो हमारे ऐलिमेंट जो हो तने ही बनेंगे देखो यहाँ पर 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 ही ऐलिमेंट बन रहे हैं और 6 ही ऐलिमेंट हमने निकाले थे ये most most important बात है पैरे बचो यहाँ पर number of इसको इस तरह से भी दिखा सकते है number of elements in A multiply by number of elements in B इसको इस तरह से दिखाया जा सकता है पैरे बचो कि हमारे पास total number of elements जो है वो कितने बने हैं अब पैरे बचो यहाँ पर 2, 3 बाते और होती है important important मैं थोड़ा सही नीचे वाला बरफ कर रहा हूँ इसको screenshot ले सकते होगर चाहोता हूँ यह तो होगी थी अपनी number of elements वाली बात एक number of अपना क्या है पैरे बचो एक मिनट में देख लेता हूँ number of subsets के बारे में भी वो कभी कभी पूछ लेता है तो यदि अगर तुम लोगों को number of subsets निकालने पड़ जाएं तो फिर पैरे बचो किस तरह से number of subsets तुम लोग निकाल पाओगे वो भी मैं बता देता हूँ तुम लोगों को वो मैं आगे बताओगा जब उसके बारे में सवाल है आगे सवाल करेंगे वो है कि कर ऑले में बता देता हूं तुम लोगों को कुछ और नइबाते में सके बारे में सब्सक्राद के बारे में बताता हूं और इनफाईनाइट सपे बारे में अगर वो कहें हमें थोड़ा सा concept जो चेंज ओने वाला है अब यहाँ पर उसने क्या दे दिया प्यारे बचो हमें भी सेट जो वो एक MPT सेट दे दिया है यह फाई है फाई का मतलब क्या होता है प्यारे बचो फाई का मतलब होता है MPT सेट हमारा B set क्या है प्यारे बच्छो MPT set है उसने हमें कहा है एक रोस भी मुझे निकाल कर बताओ तो प्यारे बच्छो यदि हमारा एक set MPT होगा तो सोचने वाली बात है हम इसके पेर किसके साथ बनाए इसके जोड़ी किसके साथ बनाए खाली set में कुछ भी नहीं है कोई element है ही नहीं तो प्यारे बच्छो अपना क्या हो जाएगा यह फाई हो जाएगा यानि कि MPT set के साथ अगर क्रोस प्रोड़क्ट करने की कोशिश करोगे तो वो हमारा MPT set ही आएगा इसी तरह से अगर वो infinite set दे देता है बी set को infinite set दे देता है infinite set को इस तरह से भी denote किया जाता है कही बार sorry इस तरह से denote किया जाता है infinite set को अगर वो infinite set दे देता है तो प्यारे बच्छो अपना एक रोस भी क्या हो जाएगा infinite हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर हमें यही नहीं पता है infinite का मतलब होता है अनंत तक तो हमें यहीं नहीं पता है प्यारे बचो कि कहां तक हमारे elements जाएंगे, कितने elements के साथ यह है यहां पर बार बार pairs बनाएगा, इसलिए प्यारे बचो यहां पर एक रोज भी क्या हो जाएगा पना infinite हो जाएगा, यह और और एक basic बात थी, important बात थी तुम लोगों के लिए, अब आगे प्यारे बचो यहां पर तुम लोगों के लिए सीधे सीधे questions आते हैं questions करेंगे, questions के जरीए समझेंगे, कि प्यारे बचो इन सवालों के अंदर किस किस तरह से Cartesian product हमने निकालना है और क्या-क्या सवाल हमारे बने है और उन सवालों को करने की trick सारी चीज़े में समझा देता हूं तुम लोगों तो साथ के साथ जबन नोट्स बनाते रहना अगर नोट्स नहीं बनाओगे तो प्यारे बचो फिर पीछे रह जाओगे एक मैंने बाद 10-15 दिन के बाद दुबारा वीडियो देखना अगर नोट्स नहीं बनाए है तो तो फिर वह इसे जीरो से लेकर स्टार्ट करोगे अगर नोट्स बना रखे हैं तो एक बार नोट्स को revise कर लेना दुबारा वीडियो देखने कि कभी जिंदगी में जरूरत ही निपड़ेगी तो यहां पर question देखते हैं पहले क्या question पूछा गया है तो सिधा यह question पूछा गया है if the set A has three elements set A में three elements है और set B मना क्या दिया हूआ है देखो यहां पर set A है उसने वह दिखाया ही नहीं है एक set B है B के elements में बता देता हूँ क्या क्या है red pencil में पूरी statement होगी वह लिखूँगा तीन चार पाँच यह elements दिये हुए तीन चार पाँच यह तीन elements अपने दिये हुए हैं प्यारे बच्छो तो यहां पर उसने क्या कहा है then find the number of elements in A dot B A dot B में number of elements बताने कितने होगी देखो प्यारे बच्छो अभी इसके बारे में बताया मैंने क्या बताया है यहां पर उसने कहा है A set है उसके अंदर तीन elements है उसने हमें elements तो दिये ही नहीं इस तरह के question देगा वो confuse करने के लिए exam में कि प्यारे बच्छो तुम लोगो अगर basic या concept पता होगा सवाल का तो तुम लोग जट से कर दोगे अगर तुम लोगों को basic नहीं पता होगा तो तुम इस सवाल को करी नहीं पाओगे कभी भी लाइफ में तो यहां पर उसने देखो क्या काया है हमसे उसने हमसे यह बात कही है उसने हमसे शिर्फ यह की बात पुछी है a set के अंदर तीन element b set के अंदर यह element तो हमें बताना है number of elements a cross b या इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं आपकी मर्जी है जैसे आपके mood पे depend और exam में इस तरह से question आया है तो इस तरह से बनेगा कोई दिक्कत नहीं है हमें करना क्या है प्यरबचो हमें तो सवाल का answer जो है चार option होगे वो टिक करना है तो करना क्या होगा अब मैंने अभी थोड़ी देर पहले क्या कहा था a cross b के अंदर गर हमें number of elements जानने है तो number of elements of a set multiply by number of elements of b set तो प्यरबचो a set के अंदर कितने elements है तीन और b set के अंदर कितने elements होगे तीन एक दो तीन समझ में आ गया तो यहां से कितने हो जाएंगे प्यरबचो total no elements जो अपने पास available हो जाएंगे तो हम उमीद करता हूं मैं प्यरबचो तो यहां तक की बाते तुम लोगों का अच्छे से समझ में आ रही हैं अगर चीजे समझ में आ रही हैं तो एक बार thumbs up करके बता दो कि मेरा जो effort है वो तुमारे लिए कुछ काम का भी है या मैं वैसे ही time पास कर रहा हूं अपना तो प्यरबचो कोमेंट करके बता दिया करो अब next question की तरफ बढ़ते हैं कि दूसरे question में देखते हैं क्या पूछा गया है तो इस तरह से होता क्या प्यरबचों देखो बहुत सारी लोग क्या करते हैं यूटूब पर अक्सर ऐसा ही होता है आते हैं यूटूब के उपर topic का नाम लिखा अच्छे अक्सरों में अच्छा अच्छा थमने लगाते हैं बड़े बड़े अक्सरों में relation and function उसके अंदर आएंगे करेंगे क्या तुम्हें दो तिन बातें बताएंगे यह कार्ट इस इन प्रोड़क् को नहीं बोल पा हुए है अब यहां पर क्या दिया हुआ है question देखो यहां पर दो सेट दिया हुए set g और set h बिल्कुल ऐसा ही question मैं करवा चुका हूं तुम लोगों को पहला ही question जो हमने किया था वो मैंने तुम लोगों को समझाने के लिए एक example लिया था अपनी तरफ से 7, 7,8 एक set है अपने पास h इसके अंदर क्या element है 5,4,2 ठीका पहरी बतो यहां पर अपने पास दो set दिये हुए हैं अब यहां से क्या क्या question मन सकते हैं एक तो question उसने दो question हम से यहां पर पूछ लिये हैं एक तो हमें यहां से निकालना है जी multiply h और h cross g दोनों निकालने पहरे बचो एक तो g cross h निकालना है एक h cross g अभी तुम लोगों को मैंने थोड़ी दिर पहले इसके बारे में ही बताया है इस तरह का question आजाए paper में तो क्या घरना है सबसे पहले हमारा ध्यान होना चाहिए कि g cross h या h cross g के अंदर total number of elements क्या बन आएगे तो यहां पर g set के अंदर कितने element दिये हो हैं दो, h set के अंदर कितने element दिये हो हैं 3, तो total कीतना हो गया परे बचो 6, बोलो हाँ, ठीक है, तो यहां पर होगा क्या अब, g और h का cross product करना है हमें, तो cross product करने के लिए मैंने क्या कहा था, हमें pair बनाने होगी, pair बना कर यहां से इनका pair बनाएंगे, g और h के elements का, और दोनों के एक-एक element का एक pair, वो यहां पर g cross h का एक element होगा, यहां से लिए हमने 7, 7 का 5 के साथ pair बनाओ, फिर इसी 7 का, इसके दूसरे element, 4 के साथ pair बनाओ, फिर इसी 7 का, इसके तीसरे element, 2 के साथ pair बनाओ, हमेशा आगे वाला element जो इसके अंदर होगा, वो हमेशा इस पेर के अंदर होगा, वो हमेशा इसके उपर डिपेंड करेगा, और बादवाला इसके उपर डिपेंड करेगा, तो यहां पर आगे क्या कहा है, फिर आता है मारा आठ का नंबर, आठ का पांच के साथ, आठ का चार के साथ, और आठ का 2 के 6 यह अपनी की होगे पेरे बचो यहां पर element होगे अब गिंते हैं इनको 1, 2, 3, 4, 5, 6 कितने होगे पेरे बचो 6 element होगे ठीक है अब यहां पर यह भी मैं करवागे दिखा देता हूँ h cross g पेरे बचो तुम लोग खुद से कर ले ना इसको ठीक है? do yourself इसमें होगा कि पहले h के element फिर z के element तुम लोग खुद से कर लोगे कोई ज़्यादा टक नहीं है इसके अंदर कोई ज़्यादा कहान ही नहीं है next question की तरह बढ़ते हैं question number क्या आपना यहां पर दिया हुआ है if p is equal to mn एक set है p इस तरह से variable भी दे सकता है प्यारे बढ़ते हो set के अंदर और क्यों है? क्यों के अंदर क्या दिया हुआ है? n, m तो यहां पर उसने अपने आप हमें क्या दिया है? हमें यह बताना है, प्यारे बचो p cross क्यों ठीक है? हमें यहां से p cross क्यों निकालना है? ठीक है? वैसे तो हम निकाल लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है लेकिन उसने क्या दिया हुआ है? यहां पर हमसे prove मांगा हुआ है उसने खुद ही एक वो दे रखा है और यह पूछा हुआ है कि क्या यह true है या नहीं है? लेकिन हमें उससे कोई मतलब नहीं है हमारे paper में इस तरह का question नहीं आएगा prove करना हमारे पास नहीं आता है हमारे पास आएगा सिधा-सिधा p cross क्यों कैसे हुआ? ठीक है? पेर इसका पहला element और इसका दूसरा element अब N के साथ पेर बनाओ और यह अपना क्या होगा पेर बूतो? यहां से question 100 ठीक है? इसी तरह से क्यों cross P भी निकाल सकते हो वो भी तुम लोग खुद से कर सकते हो कोई दिक्कत नहीं है उसमें इसी तरह के question paper में आएंगे Cartesian product के उपर और ज्यादा कुछ इसके अंदर नहीं बनता है और दो तिन सवाल करवाता हूँ जिसे ताकि तुम लोगों को इसका basic job अच्छे तरीक के से clear हो जाएगा तो यहां पर क्या दिया हुआ है? यह question है यह बहुत बढ़िया question है पहरे बतो एक site दिया हुआ है इसके अंदर हमारे दो तीन चार question है एक मैं करके दिखाऊ हुआ एक दो बाकी तुम लोग खुद से करोगे 1,2,3 तीन element है 1,2,3 एक site दिया हुआ है अपने पास B इसमें है 3 और 4 बोलो हाँ अब एक site और दिया है set के अंदर क्या है set C 4,5,7 ठीक अभी अब इसके अंदर करना क्या है हमें NCRT का example है प्यारे बचो सीधे सीधे question आजाते है यहां से paper में तो 4 part दिया है इसके अंदर पहला part क्या है पहला part में बता देता हूं तुम लोग को हमें यहां पर क्या solo करना है A cross B intersection C क्या बात है इस तरह के स्वाल paper में आने के चांसे सबसे ज़्यादा होते है ठीक है इसके 4 part होंगे 4 part 1 by 1 लिखके और 1 by 1 समझाऊँगा ठीक है पहले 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 क्या करने के लिए जो तुम्हारा homework होगा बाक्की में समझाद होगा तो पहले पहले यहां से बहुत ही जबर्दस्त question बन रहा है देखो एक बात ध्यान से A cross B intersection C अब मैं यही बात कहना चाहता हूं जिस बचे ने अगर set-subset की वीडियो नहीं देखी होगी पहरे बत्यों वो यहां से इस question को कभी नहीं कर पाएगा और जिसने set-subset की वीडियो अथी से समझी होगी वो इसको जट से कर देगा ठीक है तो यहां पर हमें पहले क्या करना होगा पहरे बत्यों देखो इस question को ऐसा question अगर हमारे सामने आ जाए तो सबसे पहले ऐसे question को पालट टुकडे टुकडों में break करके solve करना है एक part यह होगा एक part यह ठीक है तो पहले हम इस part को solve करेंगे प्यारे बत्यों B intersection C यहां से निकालो B intersection C क्या होगा यह अपने आप में एक set बनेगा प्यारे बत्यों अलग से ठीक है एक A set हो गया एक B intersection C यह भी एक set बनेगा और उनके बीच हमें cross product निकालना है बस इतना तुम लोगों को समझ में आ गया तो तुमारे लिए सवाल में कुछ नहीं है तो B intersection C अब गुरू जी इस intersection का मतलब क्या होता है मैं फिर कौँँगा set subset वाली वीडियो जाके देखो intersection का मतलब होता है जो यहाँ पर दो set दिये है B और C की बात करना B और C इन दोनों के बीच में जो element common होंगे शिरफ उनी का set बनाना है जो दोणों में दिहोंगे कि तीन दोणों में दिया है नहीं चार दोणों में दिया है बिल्कूल दिया है तो 4 यहाँ पर लेंगे बकी यहाँ पर तो दो यह element यह यह three element है नहीं तो किसको comparison करें किसी को भी नहीं कर सकते तो B intersection C अपना क्या होगा यहां से 4 होगा अब यहां से हमें करना क्या होगा यह A है अपना और यह है B intersection C इस set के बीच में और इस set के बीच में हमें क्या करना है cross product निकालना है इन दोनों का multiply करो अब cross product इस set की बात आगी तो इसका जो set बनेगा प्यारे बच्चो वो कैसे बनेगा मैंने क्या कहा था जब भी हमें cross product करना है प्यारे बच्चो तो जो set हमारा पहले पूछा गया है उसका element पहले और फिर बादवाले का और फिर pair बनेगे ठीक तो यहां से पहला element उठाओ और इसका element क्या है चार वहां पर एक ही element है तो एक ही pair बनेगा अब दो दूसरा element उठाओ और यहां पर चार तीसरा element उठाओगे तो चार बोलो हाँ क्या ये बात तुमारे पल्ले पड़ी बई? यह चीज तुमारे पल्ले पड़ी? यह नहीं पड़ी? अगर नहीं पड़ी तो वीडियो को repeat करके देखो या फिर set sub set का topic जाके देखो तीक है? अब गुरु जी यहां तो तीन element आई एक, दो, तीन, तीक है? तो मैंने क्या का था फैरे बचो, जब भी हमसे वो पुछे कि total number of elements in a set a cross b या कुछ भी cross product के बाद जिन दो set के बीच में cross product हो रहा है total number निकालने पड़ जाए elements के इसके अंदर कितने element है? तीन, इसके अंदर एक, 3 इंटो 1, 3 बोलो हाँ ऐसा आशी ने यहां से भी question पूछा हुआ है तो देख लो तुम लोग यह होगा अपना one part ठीक है first part अब चलते है second part की तरफ बिल्कुल easy easy question है प्यारे बचो यह cartesian product जो है वैसे तो देखने में लग रहा है कि सीधा सीधा यह set subset का ही topic है लेकिन नहीं प्यारे बचो यह relation and function के अंदर आता है तो second part है उसमें क्या है? a cross b intersection a cross c यह intersection का sign होता है a cross c ठीक है प्यारे बचो यहां से हमें देखो क्या क्या करना है a cross b intersection a cross c तो यह अपना question होगा है प्यारे बचो अब यहां से हमें set बनाना पड़ेगा set बनाने के लिए दो बार cross product निकालना पड़ेगा पहले a cross b निकालो तो a cross b क्या होगा? यह a set यह b set बोलो हाँ यहां से पहला element 1 यहां से पहला element 3 पहला element इसका दूसरा element इसका दूसरा element क्योंकि वाँपर खतम हो गए है उसका पहला 2,4 3,3 3,4 बोलो हाँ ठीका पहले बचाओ अब यहां से निकालेंगे a cross c अब a cross c भी निकालना पड़ेगा तो a cross c यह a set यह c set तो a cross c 1,4 1,5 1,6 हिंदी में बोल रहा हूं ही बहुत सारे बचों की फिर दिमांड आती है कि सब इंगलीस में क्यों पढ़ा रहे हो इंगलीस में नहीं है भी बिलकुल हिंदी में है इंगलीस तो वो होती एक बार NCRT की बूक उटा आगे देख लेना cbsc का कोई वीडियो डोट लेना यूटूब पर वो होती है इंगलीस हमें कहां इंगलीस आती है अगर इंगलीस आती होती तो हम यह होते हैं तो यहां से पहले साथ के साथ बनेगा ना पहले प्रोफ एलिमेंट के साथ 2,4 2,5 2,6 अब 3 के साथ बनाओ 3,4 3,5 3,6 ठीक अभी यह हमारे टोटल क्या हो गए यह एक क्रोफ सी के अलिमेंट से बन गए 3 गुणा 3 नो 1,2,3,4,5,6,7,8,9 बोलो हाँ ठीक प्यारे बचो यहां से 9 अलिमेंट इसमें है और इसमें है इसमें स są element है, एक रोस बें अब हमें क्या करना है पहरे बचो 1 एक रोस बी इंटरसेक्शन ए करो सी अभी इंटरसेक्शन के बारे में बताया है इंटरसेक्शन क्या होता है शेम टो शेम ऐलिमेंट देखने पढ़ेंगे लिख है कि नहीं है इनके बीच में तो क्या element इनके बीच में सेम है देखो 1,4 दोनों जगाए पर है है ना 2,4 है 3,4 भी है और तो मुझे कोई नजर नहीं आ रहा है अगर तुम लोगों को नजर आ जाए तो लिक ले ना 1,4 2,4 3,4 बोलो हाँ यह हमारा बन गया पहरे बसों intersection वाला एक रोष भी और एक रोष सीखा हवी यह चीज तुम लोगों को समझ में आई तुम्हारे पल्ले पड़ी के नहीं पड़ी मुझे एक बार बता दो क्या यह चीज तुम्हारे पल्ले पड़ी बिल्कुल इजी असान तरीकी से समझा रहा हूं उमीद है यह चीजे तुम्हारे पल्ले पड़ रही होंगी ठीक है अब next question की तरब बढ़ते हैं इसका और पार्ट लेते हैं थोड़ा सा इसको मैं रफ करता हूं साफ कपड़े से क्योंकि डश्टर के साथ साफ करते हैं तो अच्छे से साफ नहीं हो पाता है और गिल्ला भी हो जाता इसको सुखाना भी पड़ता है तो यह सारी चीजे चलती है अब यहां पर देखो क्या कहा है उसने साफ तीसरा पारट इस क्वेस्चन का मैं देखता हूं तुम लोग खुद कर लोगे या फिर करवाना पड़ेगा बता देता हूं एक क्रोस बी यूनियन सी यह मैं करवाँगा एक क्रोस बी यूनियन सी ठीक है पर बचो और यहां से जो चोथा पारट होगा वो तुम लोग खुद करोगे उसके बारे में भी बताऊंगो वो होम रक्का क्वेस्चन होगा तुमारा तो क्या दिया हूँ है एक क्रोस बी सेट बनाओ बी यूनियन सी का तो बी यूनियन सी का सैट बनाएंगा अब बी यूनियन सी का सैट बनाना पड़ेगा परे बचो अब देखो बी यूनियन सी का सैट कैसे बनेगा तो बी यूनियन सी का सैट जब हम सैट सब सैट कर रहे थे यूनियन में क्या किया था हमने सा दोनों के सारे elements रे लेकिन जो elements दोनों में common दिये होए हैं जो repeated हैं उनको a की बार लेज़िए यहां से 3 लेंगे यहां से 4 लेंगे जार यहां पर भी है तो a की बार लेंगे यहां से 5 और यहां से 6 यह उगभा आपना be union यहां से तुम लोगों का जो set और subset है वो भी recall हो रहा है उसकी भी अपने आप practice हो रही है तो यहां पर आप में क्या करना हुआ इस set के बीच में और इस set के बीच में cross product तो a cross b union c इस तरह के बहुत सारे सवाल करवाई थे मैंने वहाँ पर बस cross product नहीं था वहाँ पर तो 1,3 पहला element दूसरा element 1,4 उसका पहला element इसके बाकी के सारे element बहुत लंबा बन रहा भी 1,5 1,6 अब 2 के साथ 2,3 2,4 2,5 2,6 आगे भी बनेगा अब 3 के साथ 3,3 3,4 3,5 3,6 ये बनेगा अपना a cross b union c ठीक है पहले बतो यहाँ से इस तरह का question paper में आएगा तो मुझे तो नहीं लगता कि इतनी लंबी चीज वह तुम लोगों से पूछेगा लेकिन एक चीज वह जरूर पूछेगा कि इसके अंदर number of elements कितने बनेगे तो number of elements से निकालने का तरिक्का मैंने बता दिया तुम लोगो set a के अंदर कितने element है प्यारे बचो 3 element b union c हमने यहाँ पर निकाला इसके अंदर कितने element है चार element दोनों का प्रोड़क्ट कितना हुआ बारा तो क्याज कितने है एक दो तीन चार पात छे साथ हट नो दस ग्यार बारा बिल्कुल सभी ठीक है पहरे बचो इस तरह से हम इन कर सकते हैं अगला question है जो मैंने बोला कि तुम लोग homework के लिए दे रहा हूं तुम लोगों को तो वो तुम लोगों को खुझ से करना पड़ेगा अगर तुम लोगों को खुझ से नहीं करोगे तो भी मैं क्या कर सकता हूं तुम लोगों का अभी एक जो पिछली कलास हुई थी अयोटा वाली उसमें एक लड़की है कवीता नाम की है उसने बिचारी ने question का answer किया था हाला कि वो question का answer जो है उसका right नहीं था लेकिन कोई बात ने उसने कोशिस की मुझे सबसे अच्छी बात लगती है बच्चे attempt करने की कोशिस करते ह होगे करनी जरूर पड़ेगी बेटा बिना मेनत के काम नहीं होगा हां अगर तुम्हारे पास 15-20 लाग रुपे 12-15 लाग रुपे पड़े हैं तो फिर तुम लोग ले कोई दिकतिनी है फिर अपना पैसे देखे काम करवा लो होगा के वह कोई यूनियन एक शी है कंपेटिशन देख लो कितना बड़ा हुआ है ये कोश्चे तुम लोग करौगे पैरे बसे हो ये ॉम्ह का wipes मुझे कोमेंट करके बताना और इसके अदर number of elements, कितने बने हैं ठीक अब ही, तुम लोगों का यह होमडर्प का question हो गाओ, प्यारे बत्तो हो, हमें competition की बात कर रहा था, अब देखो competition की इतना बढ़ गया है, अभी 11-2011 सब को पता है कि उसके अंदर क्या हाल था तो सोच सकते हो प्यारे पत्सों 90 में से तो कैसे होगा सेलेक्शन की दोड कितनी मुश्किल है और अब जो CET आया है ना ये ये तो तुम लोग ये सोच लोग एक मीठा जाहर दे दिया तुम लोगो सरकार ने उसके अंदर पिर अजया तो कितना उसके उपर मैं किसी दिन वीडियो बनाँगा तुम लोगो को पता चलेगा कि CET कितना ये ओओ के लिए ये अलग-अलग डिमांड आती है और कुसि की ये बी डिमांड आती है ना comments के ओपर भी वीडियो बना दो तो भी तुम्हारे जो comments आते हैं comments के ओपर भी एक दर वीडियो बनानी पड़ेगी कि किस-किस बचे ने क्या-क्या comment किये हैं हलाकि किसे बचे आज तक मुझे कुल गलत comment नहीं विजा है सबी के अच्छे प्यारे प्यारे कुमेंट आते हैं और बहुत अच्छा लगता है और वो कुमेंट देखने के बाद ही चाहे एक कुमेंट आता हूं मेरे पास लेकिन आता अच्छा है उसी से मैं मोटिवेट होकर यहां पर आता हूं तुमारे लिए एक अच्छा कंटेंट ड वाना तुम लोगों को question डूंड़ना पड़ेगा तो प्यारे बतों यहां पर आपना next question देखते हैं उसमें क्या पुछा गया है हमसे कि देखो कितना अच्छा question दिया हुआ है अभी मैंने थोड़ी दिर पहले बात की थी ना मैं बात में बताऊंगा सबसेट के number of subsets कैसे निकलेंगे तो यहां पर दिया हुआ है दो सबसेट दे दिया अपने a is equal to यहां पर कुछ भी हो सकता है number की digits की बजाए variable भी दे सकता है पी क्यों a b m n कोई दिक्कत नहीं है तुम लोगों को और बी सबसेट दिया हुआ है 3,4 अगी क्या कहा है राइट a cross b हमें यहां से a cross b निकलना है और उसके बाद हमें how many subsets will a cross b have फिर हमें बताना है भी a cross b के subsets कितने बनेंगे subsets कितने होंगे ठीक भी बिलकुल आसान है कुछ नहीं है तो a cross b करते हैं पहले लगतार सुरू से एक ही काम करते आ रहे हैं पहला एलिमेंट इसका पहला एलिमेंट एक एलिमेंट पहला इसका दूसरा एलिमेंट इसका दूसरा एलिमेंट और इसका पहला इसका दूसरा और इसका भी दूसरा ठीक है पहले बचो इस तरह से मरा क्या हो गया A x B आ गया, अब हमें क्या करना है यहां से, अगर वो पूछे हम से, टोटल नंबर ओफ सबसेट्स A x B है, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा प्यारे बचों, देखो, यहां पर हमेशा में यूज करना है एक फार्मूला 2 की पावर है, ठीक है, प्यार बचाओ, अब गुरु जी, M क्या हुआ, तो M के बारे में बता देता हूँ, नंबर ओफ अच्छे चे लिखेंगे इसको, नंबर ओफ ऐलिमेंट्स इन A x नंबर ओफ ऐलिमेंट्स इन B, कितने हैं, दो, multiply by दो, कितना हो गया, चार, इसी को क्या बोलेंगे, M, बोलो, हाँ, तो प्यारे बचो, और अगर इसको denote करना है, तो इसको कैसे denote करेंगे, N, power set of A, is equal to 2 की पावर N, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, sorry, A x B होगा, power set of A x B, तो यहाँ पर 2 की पावर M, यानिकी कितना है, 2 की पावर 4, तो 2 की पावर 4 कितना होता है, 16, बोलो, हाँ, तो number of subsets कितने होगा, अपने 2 की पावर 16, sorry, 2 की पावर M, यानिकी 16, M हमारा किसके को बचारे बचो, number of elements in A x B, 1, 2, 3, 4, अभी बताया, मैंने इसके बारे में, बहुत अच्छे से तुम लोग को, कि number of elements in A x B क्या होगा, तो A के elements, multiply by B के element, यही अपना M है, और O ही 2 की पावर को उसी में रखेंगे, तो हमारा क्या हो जाएगा, प्यरे बचो, number of subsets बन जाएंगे, total कितने subset यहां से बनेंगे, अब एक question और है, बहुत ही जबरदस्त, उसके बाद है अच SSE के पूछे हुए question, और तुमारा यह topic clear, ठीक है पहरे बचो, फिर next topic की तरब कुछ जाएंगे, जिसमें हम relation के बारे में पढ़ेंगे, relation के, domain क्या होता है, range क्या होता है, उसे जुड़े कुछ questions करवाऊंगा, और फिर, function का number आएगा, तो यहां पर question दिया हुआ है, बहुत ही जबरदस्त है, A site दिया हुआ है मुझे, minus 1,1, आगे क्या गाए है, find, A cross A cross A, बोलो खांग, तो पहरे मत इसको बोला जाता है, triplet product, cartesian product के अंदर, इसको triplet बोला जाता है, order of triplet, तो इसको कैसे किया जाएगा, कैसे solve कर सकते हैं इसको, इसको solve करने में कुछ भी difficulty नहीं है, A cross A cross, चाहे वो चार बार दे दे हमें, हमें कुछ नहीं दिक्कत है, हमें सिर्फ सवाल करने से मतलब है, तो यहाँ पर देखो क्या दिया गोशने, यहाल पर हमें क्या करना पड़ेगा, टुकुडे बनाने पड़ें पहरे बचो, पहले दो गे टुकुडे बना लो, फिर एक टुकुडा लेलो, इनके आपस में क्या करनी है cross product या फिर ऐसे कर लो पहले इसका ले लो फिर ये ले लो तो मतलब मैं कहना चाहता हूँ यहाँ पर इस तरह से भी हो सकता था एक वो अलग से set देता B और एक देता C और फिर बोलता A cross B cross C वो भी इसी तरह से होता और ये भी इसी तरह से होगा ठीक है दोन्मों में कोई फरक नहीं आएगा तो पहले A cross A लिखते है A cross A तो A cross A का मतलब क्या हुआ इसी set की इसी set के साथ cross product cartesian product करेंगे तो क्या करना है एक set ये है फिर से इसी set मतलब इस set का पहला element और इसी set का फिर से पहला element minus 1, minus 1 अपनी सहूलियत के लिए चाहें तो हम इसको फिर से यहाँ पर लिख लेते है minus 1, 1 ठीक है इसका पहला element इसका भी पहला element अब इसका पहला element इसका दूसरा element minus 1, 1 बोलो हाँ इसका दूसरा इलिमेंट, इसका पहला इलिमेंट, 1,-1 इसका पहला, इसका दूसरा और इसका भी दूसरा, 1,1 बोलो पहाँ, समझ में आया, अब यह, देखा, कमाल अब यहां से हमें क्या करना हो का फैरे मत्स अब ट्रीबल आट निकालना है, A x A x A एक सैट यह हो गया, अब यह सैट बन गया एक, और इसका क्रोस करना है, लिखेंगे इसको A x A x A तो यह अब डिपेंड करेगा कि पहला एलिमेंट हमें यहां से लेना है, या फिर हमें यहां से लेना है ठीक है तो माली जी मैंने यहां से लिया यह इस तरह से ले लिया टुकडों में किसी भी तरह से कर लेना अंसर सेम आएगा बस आगे पिछे का चेंज हो जाएगा तो पहरे बचो यह एक सेट है और यह एक अलग सेट है ठीक है तो पहले मैं इसका पहला अलिमेंट और फिर इसका पहला अलिमेंट तो माइनस वन कोमा माइनस वन बोलो हां अब इसका पहला अलिमेंट इसका दूसरा अलिमेंट माइनस वन कोमा माइनस वन कोमा वन बोलो हां इसका पहला element इसका तीसरा element माइनस वन कोमा वन कोमा माइनस वन बोलो हाँ इसका पहला element और इसका चोथा element माइनस वन कोमा वन कोमा वन बोलो हाँ अब आता इसका दूसरा element और इसका पहला element वन कोमा माइनस वन माइनस वन अब आएंगे आगे इसका दूसरा element, इसका भी दूसरा element 1, minus 1, 1 बोलो हाँ इसका दूसरा element 1, minus 1 और इसका ये दूसरा element और इसका ये last वाला 1, 1 ठीक है पेरे बच्च में ये अपना क्या हो जाएगा? A cross A cross A triplet हो जाएगा, इसको order of triplet बोला जाता है एग्जामिनर बड़ा चलाक है हो सकता है इस बार यहां से question पोच ले तो इसके अंदर भी कुछ ज़्यादा ऐसी बात नहीं है कोई कि मैं ये कौँ कि बहुत ही अलग चीज है इसके अंदर कुछ भी अलग नहीं है तो यहाँ पर उमीद करता हूँ यह सारे सवाल तुम लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होंगे अब ही तो यहाँ पर अगर number of सीधा सीधा यहाँ से यह भी पूछ सकता हूँ पहले questions की तरह है number of elements in a cross b sorry a cross a तो प्यारे बच्छ देखो a cross a के अंदर कितने element है multiply किसे करेंगे इसके अंदर कितने element है कितना होगे अपना 8 अब यहाँ पर देखो यहाँ पर total कितने element बने है 1,2,3,4,5,6,7,8 बोलो हाँ मतलब अपना जो question है वो बिल्कुल right answer आ रहा है तो पहरे बचो यह उमीद करता हूँ कार्टेशीन प्रोड़क्ट के सवाल तुम लोगको अच्छे से समझ में आ गए है अब मैं एक question लोगा वो HSSC का previous year का पूछा हुआ question है अगर और कोई question होगा तो वो भी ले लोगा previous year के questions की तरफ बढ़ते हैं और उसके बाद फिर देखते हैं कि हमने अभी तक इस class के अंदर जो सीखा है क्या हम HSSC के questions को उसके जरीए tackle कर पाएंगे हाँ भी क्या हम HSSC के questions को उसके जरीए tackle कर पाएंगे ये चीज़ अब हमें देखनी है यहां से तो पेरबचो यहाँ पर एक सवाल दिया हुआ है ये सवाल HSSC के previous year paper का पूछा हुआ question है ठीक है पेर बचो cross product के उपर HSSC previous year question और ये question तुम लोगों को उस पीडियाथ में भी मिल जाएगा जिसकी मैंने starting में बात की थी तो सब्सक्राइब पान्सुप्र questions की है 32 topics जिसके अंदर cover किये हुए है वहाँ पर मिलेगा साथ में solution भी मिलेंगे इस तरह के बहुत सारे सवाल मिलेंगे सारे तो करवाना मेरे लिए possible नहीं है पैरे बचो तो मैं topic भी करवाता हूँ और जुड़े वे सवाल भी करवाता हूँ और पैरे बचो देखो यह सवाल मुझे कैसे पता चलता है कि कौन से सवाल जो हूँ करवाने के है और कौन से सवाल जो हूँ छोड़ने के है क्योंकि बहुत सारे सवाल ऐसे भी होते है NCRT के अंदर जो मैं नहीं करवाता हूँ तो लोग हो तो यह एक अपना जब research करते है ना जिस तरह से मैंने आप लोग के लिए PDF की तियारी की 12 गंटे की marathon class provide करवाई उसके लिए जब मैंने content इकटा किया तो मैंने देखा वहां से मुझे पता चला कि किस लेवल के सवाल HSSC पूछती है कहां से पूछती है कहां कहां से आगे पूछ सकते है तो उससे अपने आप पता चल जाता है क्या चीज करने की और क्या चीज नहीं करने की है इससे अजंशन आ जाती है इसलिए वो PDF तो उन्हों के लिए बहुत ज़्यादा important है उस PDF की cost मातर 30 रुपे अगर solution के साथ चाहिए और 20 रुपे without solution answer की के साथ ले लो इतना तो कोई भी deserve करता है कोई ज़्यादा high cost भी नहीं रखी गई है बहुत कम से कम भी 1000 बचों नहीं वो PDF अभी तक purchase की है तो मैं तो कहूंगा कि जो बच आप इस PDF को purchase करेगा वो अपना math के अपने आपको और ज़्यादा strong करेगा और पर जो math का क्या होता है 8-10 question अगर paper में आ गए और वो तुम लोग को सारे topics आते हैं तो confirm हो जाता है कि ये 10 numbers जो है ये आप लोगों के बिल्कुल खरे हैं इन number के साथ आपका कोई खिलवार नहीं कर सकता GK का question क्या होता है कभी वो बोल देता कि हर याना के अंदर क्या है गंगा नदी बहती है हमें मानना पड़ता है चसेशी के साथ हम जगडा कर नहीं सकते प्यारी बचो लेकिन math के अंदर तो वह ऐसा नहीं कर सकता solution दिखाना पड़ेगा उसको तो बस वही बात है अब सवाल देखो सवाल के अंदर क्या का आया है A set दिया हूआ हुआ है इसमें जयदा कुछ है स्टेटमेंट में एक रोष बी इंट्रेक्शन सी अब जिस बचे ने यह topic पड़ रखा हुआ वह समझ गया कि यहां से में क्या निकालना प्यारी बचो निम्बर डिenden67 तो वह सब्कुरत कपो निकालने बाड़ाणी तो यह नहीं तो यहां पर हमेंש पर प्र वार से काई पोरblack ग्राइब कर दी demasiानल मिग्मार्णी निकना कम प्रसेक्षे श हैं तो ब्या क्रणा प्रसाइक्षन प्यां पनेगा o तो पहरे बतच्प मैंने क्या कहा था इंटर्सेक्षेन का मतलब क्या था कि यहां पर कितना है तो ठीक section के पहरे बच्छो और A set के अंदर कितने element है पहरे बच्छो तीन element है, B set के अंदर कितने element है, एक element है, मैंने क्या कहा था, इन दोनों का cross product करेंगे तो इनके बीच number of elements कितने बनेंगे, इसके elements और इसके elements का multiply, यानि कि number of elements A cross B intersection C, अपने कितने बनेंगे पहरे बच्छो, 3 multiply by 1 is equal to 3 बोलो, हाँ, सारा concept करवा दिया है, अच्छे से सवाल भी करवा दिया है, इसे जूड़े होए, तो अपना क्या हो जाएगा, पहरे बच्छो ये option जब गलत हो जाएगा, और आपका एक number, गायब, राइट अंसर क्या हो जाएगा, B option, ठीक है पहरे बच्छो, अब यहाँ से अगर वो हमसे कहता कि A x B intersection C, अभी ये सेट पूरा लिखके दिखाओ, ठीक है, पूरा सेट लिखके दिखा देंगे क्या दिक्कत है, इसका पहला element, इसका एक ही element है, सार के साथ सेंका पेर, पांच के साथ सेंका पेर, बस, ये होगा अपना ये element, बस, और क्या था इस सवाल के अंदर कुस भी नहीं था, तो इस तरह का सवाल A.S.S.C. ने पूछा है पहले, आगे भी पूछने के, पूरे-पूरे 100% से भी ज्यादा चांसीज है, प्यारे बचो, और A.S.C. हमेशा उसी टोपिक पर फोकस करने की कोशिश करती है, जो टोपिक हम लोग ने नहीं पढ होता है, और प्यारे बचो बागी के कुछ सवाल मैंने उसमें करवा दिये थे आप लोगों के, जो सेट सबसेट वाला टोपिक करवाया था, उसके अंदर, वहां पर करवा रखे हैं बाकी के सारे सवाल, तो उस वीडियो को भी देखना, प्यारे बचो, इस वीडियो को भी किसी के अंदर कमी निकाले ना, फिर देखो, मैं ऐसा हूँ, प्यारे बचो, मुझे अच्छा लगता है, अगर मेरे अंदर कोई कमिया निकाल दे, और मैं फिर उन कमियों को दूर करने के लिए मेहनत करूँ, कोसिस करूँ, और फिर उनको दूर कर पाया, तो मैं समझता हू कि हाँ मैंने मेहनत कि और मेरी मेहनत रंग लाई है तो पेरे बचों यहां पर मेहनत आप लोग के लिए जा रही है आप लोगों के पेपर में एक से दो नमर की अगर मैं help करने में काम्याब रहा तो अपने आपको खुश की मल किसमत समझूँगा मैं तो सभी बचों से मेरी ए आपको प्रियोप कोष्ट प्रोवाइड करवाई जाती है जीके की कुईज भी चलती है वहाँ पर अपना टेलीगराम का चैनल है सबस्क्राइब paral. प्रीविए इएर फेपर्ष मैं करवा रहा हूं पुलिस भी नहीं कर लिया कर लिया तो इसी तरह से आगे भी आप message मिलते रहेंगे सीरिज भी सब्सकुपे रहे हैं तो इन्मेस भी जाते रहें हें आप live classes भी चलती रहेंगे आपकी और प्यारे बच्छों ये जो classes होती है important topic के उपर मैं concept वाले जो topic होते हैं उनके उपर प्यारे बच्छों आप लोग लिए offline class ही provide करवाता हूँ ताकि जो बच्छे बाद में देखते हैं उनका time waste ना हो उनका भी time बचे तो प्यारे बच्छों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए बहुत helpful रहेगी निदिया आपको लगता है तो प्यारे बच्छों share और subscribe जरूर करें आपका जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यावाद जय हिन जय भारत थैंक्यू